Welcome back learners, we are talking about sales forecasting, तो अब तक आप लोगों ने देखा कि sales forecasting कैसे develop करते हैं, क्यों करते हैं, what are the types of sales forecast, यह सब चीज़े हम लोगों ने study की, Now, before we move on to the methods of sales forecasting, कि किस तरह से अब sales forecast develop कर सकते हैं, अपनी company के लिए, हमेरे लिए कुछ basic terms समझना बहुत जरूरी है, जो basic terms हम लोग sales forecasting में use करते हैं, अब कोई भी काम करते हैं, तो आपको उसकी terminology तो पता होनी चीज़े, for example, अगर आप cricket देखे हैं, आपको पता ही नहीं, LBW क क्या होता है, average क्या होती है, तो आपको कुछ मजा नहीं है, college में जैसे आप पढ़ने आएं, तो आपने समझा कि GPA क्या होता है, CGPA क्या होता है, SGPA क्या होता है, यह सब चीज़े आप समझते हैं, तो हमारे को भी हम अगर sales forecasting पढ़े, study करे और उसको develop करे, हमें बहुत जरूर हो भी है, उसके basic term समझना, तो जो पहला term आप जबी भी sales forecasting बनाएंगे, या sales forecasting किसी और की पढ़ेंगे, तो एक term आप सबसे ज़्यादा पढ़ेंगे, which is market potential, market potential क्या होता है, it is basically the best possible maximum estimated sale of a given product or service for the entire industry in a given geographic market for a specific period of time, इसका क्या मतलब हुआ, के for example, अगर आप personal computers बना रहे, personal computers अगर आप बेचना चारे, तो market potential personal computers का India का for the year 2016-17 was estimated to be 11 million units, अभी भी इसका मतलब नहीं समाझ माया तो मैं समझाता हूँ, आपने product सोचा, personal computers, इंडिया के अंदर, इस साल के अंदर total, आप मतलब अगर इंडिया के अगर personal computers अगर आप market देख या कई नगर इंडिया के अंदर अगर आप personal computers की potential देखो, तो 11 million units बेच सकते हैं, अब इसका ये मतलब नहीं हुआ कि आप 11 million units बेच दोगे, this is the entire market potential, market potential is also called industry sales forecast, कि पूरी industry का personal computer industry का 2016-17 में क्या potential है, potential word का आपको meaning पता होगा, कि क्या इसका, what is the, इसकी क्या संभावना है, कि कितना बेच सकते हैं, that is potential, आपके अंदर हमेशा बोलते हैं कि कितना potential है, कितनी आपके अंदर काभिलियत है, तो ये market की काभिलियत है, कि अगर सब कुछ अच्छे से चला, एकदम एक dream run चला, तो 16-17 साल के अंदर 11 million units बिके जा सकते थे, this was the forecast, अब जैसे कि मैंने आपको प potential define कर रहे हो, और यही बात आगे sales potential और sales forecast में भी ध्यान रखना, सबसे पहले तो item marketed, आप किसको बेच रहे हो, किसका potential define करने की try कर रहे हो, या किसका forecast बनाने की try कर रहे हो, तो क्या था यहां पे, personal computers, then sales estimated in units or value, जैसे मैंने आपको last time बोला था, कि जो चौथा variable होता है, that is कि क्या, मतलब आप बोल रहे हो कि इस साल computers की इतनी sales होगी, तो इतनी मतलब क्या हो, इतनी को define करना पड़ता है, तो यहां पे उसको आप units में बता सकते हो, जैसे कि आपने 11 million units बता है, क्यों क्योंकि हर एक company का, यह हम industry sales forecast की बात कर रहे हैं, आप Apple का computer होगा, जो Mac book होता है, व इसके लिए आप number of units define करते हो, कि अब इसके अंदर जोड़ लो, किसने कितना बेचा वो जोड़ लो, but number of unit तो 11 million units आपका potential हुआ, market potential, पूरी market का, then आप geographical area या फिर type of customer और both define करते हो, अब यह product ऐसा है, कि इस product को लड़के भी use करते हैं, लड़किया भी use करते हैं, बच्चे इसलिए आप geographical definition दे रहे हो, तो आपने geographical market कौन सी दी, इंडिया, इंडिया के अंदर इतना होगा, यही पे अगर, अगर आप कपडों की बात करें, तो for example, अगर आप ladies के, अगर आप लेंगा चोली बनाते हैं, तो आप एक specific market का potential define करेंगी, अभी वो अगर आप इसके अंद product which everybody use, हम इसको सिरफ एक geographical market में define कर रहे हैं, last जो सबसे important factor होता है, that is year, कितने specific time period के लिए, कितने year के लिए आप उसको define कर रहे हो, इस से आपका market potential बनता है, okay, जो next time आता है market potential के बाद, that is market forecast, आपने पहले market में कितनी संभावना है, market में कितना बेशते हो, वो तो define कर दिया, अब industry की demand, expected industry sales, और expected market demand of a given product or service at one specific level of industry marketing expenditure in a given geographic market for a specific period of time, ठीक है, अब इसका क्या मतलब हुआ, कि मेरे पास potential तो है, 11 million units बेचने का, personal computers के अगर जम जापे बात कर रहे थे, बट उसको इतना बेचने के लिए मुझे investment करना पड़ेगा, मुझे खर्चा करना पड़ेगा, मुझे advertising, marketing expenditure करना पड़ेगा, क्या उतना करने के लिए company तयार है, तो market forecast जो आपका पूरा एक बड़ा सरकल बनाया, उसको अब थोड़ आप श्रिंग करेंगे, market forecast बनाने के लिए, कि वहाँ पे आप देखेंगे कि एक साल के अंदर, या given period of time के अंदर, आप कितना खर्चा करने को तयार है, और industry की क्या हालत है, और market की demand कितनी, क्या market तयार है, हो सकता है कि market ही ready नहीं हुई हो, for example, आज भारत में हर एक जगा प तो इस समय हम भारत के अंदर, smartphone का market बहुत अच्छा है, पर यह आप imagine करिये, आज से 5 साल पहले, बहुत लंबा भी नहीं, 5 साल पहले, 6 साल पहले आप imagine करिये, जब गाओं-गाओं के अंदर, अभी तक आपके सारे के सारे यह mobile towers नहीं लगे थे, तो उस समय आपका smartphone का market ही नहीं है, तो potential है, इंडिया के अंदर, but demand ही नहीं है, demand क्यों नहीं है, क्योंकि network ही नहीं है, company होने खर्चा ही नहीं किया है, marketing expenditure ही नहीं किया है, तो इसके लिए, जो market forecast होता है, that is, that depends on lot of factors, now इधर example दिया हुआ है, the market forecast for smartphones in India, देखो आपने पहले तो commodity defined की smart phones, India अपनी market defined क for the calendar year 2017 was 174 million units, आपके चारो variables आगए, आपने define किया, कि इंडिया के अंदर, smart phones के अंदर, smart phones की market इतनी थी, market forecast को market size भी कहा जाता है, जो आप बोलते होनों कि, what is the size of the market, that is dependent on the market forecast, so potential से नीचे आता है, market forecast या market size, अब इसके नीचे आता है, company sales potential, sales potential, या फिर आपकी particular company का sales potential, what is it, it is the best possible, और maximum estimated sales of a given product or surface for a company, in a given geographical area, for a specific period of time, now यही बात, जो आपने पहले market potential की की, कि अगर सब कुछ चोड़ दो, खर्चा, infrastructure सब कुछ चोड़ दो, कितनी public लेने को तयार है, जैसे भारत के अंदर, 7, अपना, एक करोड़ तीस लाग, एक करोड़ तीस लाग की आबादी है, तो, सबके सब user अगर मेरा product लेने को तयार है, तो मेरा market potential होगे, तो लेने को तो तयार है, बट क्या मेरे पास product तयार है, क्या मैं खर्चा करने को तयार हूँ, तो उससे market forecast बनेगी, अब इसको अगर आप जूम इन करोगे, sales potential पे, तो best possible आपका given product और service का, आप कितना उसको करोगे, उसके पर depend करता है, now sales potential is also defined as the maximum share or percentage of market potential that is expected to be achieved by a company, यह अभी भी expectation की बात हो रही है, तो इसके लिए best possible scenario क्या है, what is the best possible scenario that you can achieve, अब जैसे smartphone की हम लोगों ने बात की, कि इंडिया के अंदर 174 million units का market था 2017 में, बट उसमें से ये सारे के सारा market capture करने की काबिलियत, 174 million units सिरफ एक ही company नहीं बेच सकती, क्यों constant होते, उनके पास infrastructure नहीं होगा, उनके पास distribution network नहीं होगा, competition होगा, तो इसके लिए ये 174 million units अगर 100% market होई, उसमें से कुछ percent, 20% share Apple का होगा, 30% share Samsung का होगा, 20% share OnePlus का होगा, यहाँ पर जो example book में दिया हुआ है, कि sales potential of ICICI prudential is expected to be close to 10% of gross premium collection of life insurance industry in India in coming years, अब इसका क्या मतलब हुआ, कि आने वाले समय में, इंडिया के अंदर जितना भी life insurance का gross premium collect होता है, उसका 10% ICICI prudential collect करने की दम रखती, इतना potential है इस company के पास, ये company का potential है, but again, this is not company sales forecast, वो एक level इससे भी नीचे आता है, that is sales forecast और company sales forecast, now what is company sales forecast, it is the estimated company sales of a given product or service under a proposed marketing plan, अब यहाँ पे आपके marketing plan की बात होनी शूरू हो जाती है, कि आप कितना खर्चा करोगे, company level पे कितना खर्चा करोगे, in a given geographical market for a specific period of time, now there is a relationship between company sales forecast and the proposed marketing expenditure or marketing plan, मतलब क्या हुआ, कि अगर आप बोलते हो, कि भाई मैं इस साल मेरा जो advertising budget है, last year मेरा advertising budget था, उससे 10% में बढ़ाने को तहीं है, तो अगर आप अपना 10% advertising budget बढ़ाओगे, तो जरूरी नहीं है कि आपकी sales exactly 10% ही बढ़े, वो हो सकता है, sales आपकी 50% बढ़ जाए, या हो सकता है, sales आपकी सिरफ 5% बढ़ जाए, बट अगर आप अपना advertising budget बढ़ाओगे, अपना marketing budget बढ़ाओगे, तो आपका sales forecast उस हिसाब से adjust होगा, obviously बात है, अगर आप खर्चा कर रहे हो, तो आप चाहोगे कि मेरी sales भी बढ़नी चाहिए, अगर आप 2 मिनिट के लिए मालो, इस साल आपने 1000 रुपे का खर्चा की advertising के उपर, और आपकी 10,000 रुपे की sales होई है, अब next year, अगर मैं आपको बोलूँ हूँ, मतलब 50% मेरी advertising बढ़ा रहा हूँ, तो मेरी sales डबल हो जाएगी, 10,000 की जगा मैं 20,000 रुपेट जाल हूँ, so there is always a relation between the company's sales forecast and the proposed marketing expenditure, the sales forecast is the result of a proposed or assumed marketing expenditure plan, जैसे मैंने आपको भी समझाया कि आप कितना खर्चा कर रहे है, उसके basis पे आपका forecast change होता है, revise होता है, the sales forecast would have to be revised whenever changes are made in the expenditure, I just gave you the example for this, now a company may make sales forecast for an entire product, जैसे कि मैंने आपको बोला, आपके 90 types of sales forecast बन सकते हैं, आप सिरफ, अगर for example, अगर a Hindustlan liver एक company है, तो वो पूरे, अपनी पूरी detergent line का forecasting कर सकती है, कि इस साल, भाई, detergent market गुजरात के अंदर इस साल की इतनी है, उस में से इतना percent share मेरा होगा, guarantee, आप predict करते हो, या फिर आप अपने particular item की, अपने product item की बोलते हो कि नहीं, मेरा बाकी सब detergent का पता नहीं, पर वील मेरा कम से कम 20% इस बार market capture करेगा, so this is how you give a forecast, now, sales potential और sales forecast के अंदर हमेशा सब लोगो confusion होता है, तो शायद आपके मन में ये confusion हो, उसको मैं दूर करने की कोशिश करता हूँ, what is the difference between sales potential versus sales forecast, तो sales potential and sales forecast, obviously ये दोनों चीज़े same नहीं है, sales potential is what company would achieve under ideal conditions, दो मिनिट के लिए मान लो, अगर आप जैसे हैं पर हम वील डिटर्जेंट की बात कर रहे हैं, हिंदूर्स्तान लिवर के अंदर इस साल कोई गड़बड़ी नहीं होती, कोई उनको material में problem नहीं होती, कोई बरसात की problem नहीं होती, कोई economy में problem नहीं होती, एकदम एक dream world अगर उनका चलता है, dream run उनका चलता है, तो ideally वो क्या achieve कर लेंगे, that is their sales potential, दो मिनिट के लिए मान लें कि अगर सब कुछ एकदम बढ़िया चलता है, तो इस साल वो 1000 unit बेच देंगे, या उनका market share 20% इस साल होगा, that is their sales potential, बट, इन्होंने ये planning करके काम शुरू किया, दो महिने के बाद ही union की कोई strike हो गई, या फिर बरसात के कारण उनका कोई stock damage हो गया, या जहां से वो raw material procure करते हैं, वो supplier को कोई नुकसान हो गया, तो उसके कारण उन्होंने जो predict किया था, उससे वो कम production कर पाए, या फिर market में अगर कोई नया competitor घुज गया, जिसने कम कीमत पे detergent बेचना शुरू कर दिया, कि तो भी उनको फरक पड़ेगा, तो भी उन्होंने जो predict किया था, उससे असार होगा, विकॉज अब next year तो planning कर लेंगे कि competitor को कैसे निपटना है, इस साल क्या करेंगे, तो forecast उनकी गड़बडगा गई, तो इसके लिए ideally जो होता है, वो sales potential होता है, पर real के अंदर जो forecasting आप करते हो, तो forecasting के अंदर आप थोड़ा सा left side forecasting करते हो, तो for example आपको लगता है, कि हम 20% achieve कर लेंगे market share, बट आप हमेशा जब prediction करते हो, वो worst का, भोलते हैं ना, हमेशा plan for the best and prepare for the worst, आप हमेशा यह planning करके चलते हैं कि कुछ भी गड़बड हो गई, तो हम क्या करें, so typically sales forecast is less than sales potential, because of reasons such as limited production, facilities, inadequate financial resources, etc. Finance बहुत बड़ी game खेलता है, जिसको लोग कई बार ignore कर देते हैं, forecasting में, अब ideally तो मैं बोलता हूँ, मैं 20% market capture करने के लिए तयार हूँ, मेरा product public is loving my product, but आपको वो करने के लिए पैसा invest करना पड़ेगा, production capacity बढ़नानी पड़ेगी, पैसा चाहिए होगा, अगर वो आपको पैसा आ रहे हैं नहीं हो रहा है, तो आप बोलोगे, ठीक है, मेरा potential तो था, but मेरी forecast 20% की नहीं है, मेरी forecast 10% की है, क्योंकि मेरी existing capacity में, मैं इतना ही कर पहूँ हूँ, तो I hope आपको ये sales potential और sales forecast का difference समझ में आया हो, नई समझ में आया है, तो हम class में इसको ज़रूर workshop करेंगे, थोड़ा सा tricky point है, इसको workshop करेंगे, तो यहाँ पे हमने terminology सीखी, next time हम लोग forecasting approaches और किस तरह से forecasting करें, वो हम next video में समदना शुरू करेंगे, तो please click for the next video,